तेलंगना की बलिदान दिये ये बलिदान तेलंगना के उजवल बविश के लिए थे ये बलिदान तेलंगना की आन बान शान के लिए था तेलंगना आंदोलन इसलिए नहीं चला था कि कोई एक परिवार तेलंगना के विकास के सप्णों को लगातार कुछलता रहे तेलंगना आंदोलन इसलिए नहीं चला था कि कोई एक परिवार शाम दाम दन्ड बेद यह रास्ता अपना करके तेलंगना को तबाह करने में नहीं नहीं साधिस करते रहे ताथियों परिवारवादी पार्टियां भारत की केवल एक सियासी समस्या नहीं है परिवारवाद और परिवारवादित पार्टियां देश के लोगतंत्र और देश के युवाद दोनों की सबसे बड़ी दुश्मन है देश्ते जेखा है देलंगणा के लोग देख रहे हैं कि एक परिवार को समर्पित पार्टियां जब सब्ता में आती है तो कैसे उस परिवार के सुदस्या ब्रस्टा चार उसका सबसे बड़ा चहरा बन जाते हैं देलंगणा के लोग देख रहे हैं कि परिवार वादी पार्टियां किस तरह सिर्फ अपना विकास करती हैं अपने परिवार के सदश्यों की तिजोरिया भरती हैं इस परिवार वादी पार्टियों को गरीब के दर्द की गरीब की तकलीब की न उनको कोई जिंता होती हैं न कोई परवा होती हैं इनकी राजली थी सिर्फ इस बात पर केंद्रित होती है एक परिवार लगातार किसी भी तरह सब्ता पर कबजा करके लूट सके तो लूटता रहे इसके लिए ये लोग समाज को बाटने की साजी से रखते हैं जंक्ता का विकास मैं उनकी कोई रूची नहीं होती है पीछे पन समाज पीछे रहे उसे में उनका पला देखते हैं साथियों परिवार बात की वज़े से देश के युवाओं को देश की प्रतिभाओं को राजनीती में आने का अउसर भी नहीं मिलता परिवार बात उनके हर सपनों को कुचलता है उनके लिए हर धरवाजे बंद करता है इसलिए आज 21 सदी के भारत के लिए परिवार बात से मुक्ती परिवार बादी पार्टियों से मुक्ती एक संकल्प भी है और एक नईतिक अंदोलन भी है जहाँ जहाँ परिवार बादी पार्टियों हटी है उनका अस्त हुआ है वहाँ वहाँ विकास के रास्ते भी खुले है अब इस अभियान को आगे बढ़ाने की जिम्मेदारी तेलंगना के मेरे प्यारे भाई और बेनों की है तेलंगना की जनता की है साथियों एक और भाजपा की लड़ाई तेलंगना के बविश्य के लिए है तो दूसरी और ये लड़ाई तेलंगना के सम्मान, स्वाबिमान और पहचान की भी है यहाँ एर्पोर्ट से वहार आते ही तेलंगना की जो हवा में मैसूस कर रहा हूँ ये जो मैं द्रश्चे देख रहा हूँ ये तबती धूप में आप लोगों का उसा उमांग देखता हूँ मैं इसके आधात कह सकता हूँ कि हमारा संगर्ष रंग ला रहा है पिछले दिनों अलग अलग चुलावों में भाजपा की जीत इस बात का स्पस्ट संकेत है कि तेलंगना में अब लोगों ने मन बना लिया है तेलंगना में अब बदलाव पक्का है तेलंगना में अब भाजपातता है साथियों ठाजपाने पिछले आठ सालों में सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास और सबका प्रयास के मंत्र के साथ देश की निरंतर सेवा की है गरीब पिछरा दलीत आदिवासी हमारी माताएं बहने हमारे अंतोज़े के सारे साथि भारतिय जनता पांटी के लिए उनका उतकार्ष ये हमारी आस्ता है देश का सम्मान देश के गरीब मज़ोर और किसान के सम्मान से जुड़ा है आज गरीब से गरीब व्यक्ति भी सपने देख सकता है स्वाबी मान से जीवन जाने का प्रयास कर सकता है हमने हर गरीब को सवचा लए देने का वाइदा किया उसे पूरा किया हमने गरीब को देश की आर्थिक मुख्यधारा से जोटने का संकर्प लिया जंदन योजना खातों के जरिए उसे पूरा किया हमने गरीब मातों बैणों को दूए से आज़ादी देने की बात कही उनके नाम पर उन्हें पक्का घर देने की बात करी पूरे देश में आज करोरों गरीबों का यह सपना साकार हो रहा है आज किसानों के उनके खातों में और खास करके मेरे छोटे किसान भाई वेरों को किसान संवान निद्री मिल करके उनको एक नई ताकत मिल रही है मुद्रा योजना और स्वनीदी योजना जैसे प्रयासों से लाखों करोडों युवाओं के लिए स्वरोजगार के अउसर बन रहे हैं तेलंजना के गरीप, दलीट, पिछडे, आदिवासी और महलाओं को भी योजनाओं के लाख का पूरा अधिकार है लेकिन दुर्भागे से यहाँ इन योजनाओं के नाम मदल कर इन पर भी सियासत हो रही है आप सियासत करिए जन्ता के दिलों से नाम हमारा हटा सकते है, ना हमारा नाम मिता सकते है क्योंकि हम गरीबों के लिए जीने वाले लोग हैं जी जान से गरीबों का कल्यान के लिए समर्पित लोगों के हमारी परंपरा है साथियों जब योजने प्रचार और परिवार के प्रस्टाचार कर शिकार होने नगे तो उससे सबसे ज़्यादा नुक्षान हमारे गरीब भाई बेहनों का होता है हमारे दलीद, पिडीद, सोचिर, वंचित का होता है वाजपा के काय करताओं का दाईत्वा है इस सज्चाई को तेलंगरा के हर एक नागरी तक लिए कर जाए भाई और बेहनों, हम सब जानते हैं कि तेलंगरा का सामर्थ क्या है यहां कितनी संभावना है हम चाहते हैं कि तेलंगरा तेजी से विकात की रप्तार पकड़े दाजियों, 21 सदी का नया भारत आत्मंदिल भरभारत और मेक इंडिया के सक्नों को लेकर आगे बढ़ा हमारे स्टार्ट अप्स आज पुरी दुनिया में अपनी चाप छोड़ रहे हैं आज हम दुनिया के तीसरे सबसे बड़े स्टार्ट अप इको सिस्टिम है अभी कुछ दिन पहले ही भारत का सौवा यूनिकॉन हमारे सामने आया है आज हम एक बार फिर से दुनिया की सबसे तेजी से आगे बढ़ रही अर्थ ववस्ताव में से एक है हमारी इस ग्रोथ स्टोरी का सबसे वई भूमिका टेक्नलोलोजी की है टेक्नलोलोजी का देत्रुत्व दे रहे है हमारे यूवान नौजवान साथी और बात जब टेक्नलोलोजी की हो और तेलंगना और तेलंगना के युवानों के शम्ताओं के बिना ये बात कभी पूरी नहीं हो सकती इस शम्ता के पुरिस्तवार के लिए तेलंगना को एक प्रोग्रेसिव और इमानदार सरकार की जरूरत है ये सरकार केवल भाजपा ही दे सकती है साथियों आदुनी ज्यान विज्यान के इस यूग में मैं तेलंगना के लोगों को एक और बात के लिए भी सतक करना चाहता आज के इस यूग में अभी भी 21 सती में भी जो लोग अंद्रविस्वास के गुलाम बने हुए है वो अपने अंद्रविस्वास में किसी का भी नुक्सान कर सकते ये अंद्रविस्वासी लोग तेलंगना के सामर्त के साथ कभी न्याय नहीं कर सकते चातियों मुझे आप है जब मैं गुजरात में मुख्यमंत्री था तो वहां भी कुछ ऐसे कुछ शहर के ना पहचान मना दी गही थी कि उस शहर में कोई मुख्यमंत्री जा नहीं सकता है अगर वहां जाएगा तो उसकी पुर्सी चली जाएगी भाई यो बहनो मैं जंके की चोट पर वही पर जाता हूँ था बार बार जाता हूँ मैं विख्यान में विश्वाद करता हूँ मैं टेक्रावजी में विश्वाद करता हूँ हाँ यदानो मैं तो आज तेलन जना की इस धर्थी से उत्तर प्रदेश के हमारे मुख्यमंत्री सिमान योगी आदितिनाज जी को भी बढ़ाई देता हूँ उनके वो तो संत परंपरा से हैं सन्यासी परंपरा से हैं उनके कपड़े वर वेजबुजा देख करके कोई भी बात मान लेगा जब उनके सामने आये कि भवानी जगा पर नहीं जाना चाहिए डिकनी जगा पर नहीं जाना चाहिए योगी जी ने कहा मैं विज्ञान में विश्वास करता हूँ और वो चले गए और धुबारा मुख्यमंत्री भी बने गए अंद विस्वास को इस प्रकां से तबज्जु देने वाले लोग तिलंगना को उसके भविश्य को कभी संगार नहीं सकते हैं भाइयो बैनो ऐसे अंद विस्वासी लोगों से हमारे तिलंगना को हमें बचाना है मैं आप सभी बाज़पा कायरकरताव से कहूंगा हमें पूरी महनत करनी है हमें तेलंगनागी जंता की सेवा में कोई कोई कसर नहीं छोड़नी है मुझे पुरा विस्वात है कि भाज़पा का हर एक कायरकरताव इसी उत्साव और समर्पण के साथ आगे भी काम करता रहेगा पेजी से विकास के रास्ते पर चलेगा तुस्त्री करन की राजिनिती से मुक्त होगा परिवारवाजी पार्टी के चंगुल से मुक्त होगा और थाईवे भणो मैं 2013 वो समय भूल नहीं सकता मैं तो गुजरात का कायरकरता था पुरा देश न मुझे जानता था लेकिन हैदराबाद ने एक ऐसा इतिहास रचा था जिसने पूरे हिंदुस्तान की सोच में परिवर्तन लाया मैं आपको याद दिला मैं चाहता हूँ हिंदुस्तान के सारवजनिक जीवन में वो पहली घटना थी और हैदराबाद तेलंगरा के लोगों ने करके दिखाया था जब मैं हैदराबाद आया तो मेरा भाशन सुनने के लिए तिकट चक्खी गई थी पैसे दे करके आई ये सुनने के लिए और मैं देख रहा था तेलंगरा के लोगों ने तिकट खर्च करके इतनी प्रेम बर्शा की थी तनी प्रेम बर्शा की थी और उसे वही एक कर्णिंग पॉइंट था कि आज मुझे देश की सेवा करने का मोका मिला है यही है ग्राबाद यही तेलंगरा अम नया इतियाद बना करके तेलंगरा मैं जल्ला गाणने वाला कि शाथियों मैं आपके परिष्ठम की जितनी तारिफ करूतनी कम है मैं आपके जजवे की जितनी तारिफ करूतनी कम है लेकिन मुझे पुरा विस्वात है ना आप जुकने वाले हैं ना ठकने वाले हैं आप जूजने वाले भी है जीतने वाले भी है मेरे जाहत वली भारत माता की भारत माता की भारत माता की बहुत बहुत धन्यवाद तो ये आप सीधा प्रसारण देख रहे थे हैं है एदराबाद से ये है एदराबाद हवाई अड़े के पास भाजपा कारे करताओं को प्रधानमंत्री संबोधित कर रहे थे